Welcome back to my channel, it's me Kaveri Bora. आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ Chinese blue drama advance briefly episode 27। कहानी सिक्स महीने के बाद दिखाई जाती है। दा यू फोन पर गर्ल्स के फोटोज देख रहे होते हैं और वेंग जीसुई को एक गर्ल की फोटो दिखाकर पूछते हैं, तुम इस लड़की के बारे में क्या सोचते हो? वेंग जीसुई कहता है, बहुत सुंदर है। दायु कहता है, तुम्हारे आंखों में क्या खराबी है? तुम इसे कैसे सुंदर कह सकते हो? इस चेहरे को देखो, मैं आसानी से बता सकता हूँ कि उसने प्लास्टिक सर्जरी करवाई थी। ये जियाया के साथ रिलेशनशिप में आ सकती है। ये बात सुनकर वेंग जीसुई हंसने लगते हैं और दायु उसके सिर पर मारकर कहता है, तुम बकवास हंसी बंद करो। ऐसे कहने के बाद उसके घाव को देखते हैं और पूछता है, क्या मैंने तुम्हें उस घाव का इलाज करने के लिए पहले ही पैसे नहीं दिए थे? तुम अभी तक इसका इलाज क्यों नहीं किया? वेंग जीसुई बात का जवाब नहीं देता है और कहता है, आज तुम मुझे यहाँ रहने के लिए क्यों कह रहे हो? क्या उस लड़की की तस्वीर देखने के लिए तुम मुझे यहाँ बुला रहे थे? मतलब युआन आर यू के बारे में कहता है। हम सभी जानते हैं युआन आर यू और जियाया के बीच वास्तव में कोई रिलेशनशिप नहीं है, लेकिन तब भी युआन आर यू जियाया के साथ रिलेशनशिप में आने के लिए कोशिश करती रहती है, लेकिन युआन आर यू जियाया से दूरी बनाने की कोशिश करती है और छुप कर दूसरे लड़के के साथ डेट करती है। और इस बारे में युआन जोंग और जिया याओ नहीं जानते हैं, लेकिन वेंग जीशुई और दायु को सब पता चल जाता है। इसीलिए दायु वेंग जीशुई को युआन आरयू को चौबीस घंटे नजर रखने के लिए कहता है ताकि ये पता लगा सके कि वो किसके साथ डेट कर रही है। दायु वेंग जीसुई को इस काम के लिए पैसे देने का बात भी कहता है। जब वेंग जीसुई बाहर जाने लगते हैं तभी दायु एडवांस में पैसे देकर उसे कहता है, तुम पहले अपने घाव का इलाज करो।
वेंग जीसुई कहता है, प्रॉमिस करता हूँ, जो काम तुमने करने को कहा उसे मैं पूरा कर लूँगा। ऐसे कहकर वेंग जीसुई बाहर चले जाते हैं और दायु सोचते हैं, वो अधिक से अधिक सुखद क्यों दिखाता है। रात में युआन are you new boyfriend के साथ डेट करने के बाद रेस्टोरेंट से बाहर आती है और वहाँ वेंग जीसुई छुपकर आवाज़ लगाते हुए युआन आर यू को कुत्तिया कहता है। तो भी युआन आर यू सोचती है, मैं साइकोलॉजिकली नर्वस हूँ, इस रिश्ते से क्या मुझे हेलुसिनेशन हो रही है। फिर वेंग जीसुई कहता है, तुम बेचा हो, जो तुम्हारे पास पहले से है उससे तुम संतुष्ट नहीं हो। युआन आर यू सोचती है, मेरे बारे में बकवास करने वाला बेवकूफ़ कौन है। उतने में युआन आर यू के बॉयफ्रेंड चिल्लाकर कहता है, कौन हो, हिम्मत है तो सामने आकर बात करो। फिर दोनों वहां से जाने लगते हैं, लेकिन वेंग जीसुई फिर से आवाज़ लगाते हुए कहता है, तुम जियाओ के साथ रिलेशनशिप में हो और तुम यहाँ अन्य पुरुषों को भड़का रहे हो। क्या तुम अभी भी जियाओ का सामना करने में सक्षम हो? ये बात सुनने के बाद युआन आरयू की न्यू बॉयफ्रेंड हैरान हो जाते हैं, क्योंकि वो जियाओ को जानते हैं। वेंग जीसुई फिर से आवाज़ लगाते हुए उस बॉय को कहता है, भाई मैं तुम्हें ये सब इसीलिए बता रहा हूँ क्योंकि तुम काफ़ी ईमानदार लग रहे हो। यह लड़की तुम्हारे टाइप का नहीं है। वो कुछ दिन पहले जियाओ के बहुत करीब थी और आज वो उसके साथ सब कुछ खत्म करके तुम्हारे पास आई है। ये सब बातें सुनकर युआन आरयू बहुत गुस्सा हो जाती है और सोचती है, अगर मैं वास्तव में जियाओ के साथ रिलेशनशिप में होती तो यह डांटने की लायक थी, लेकिन ऐसा तो कुछ भी नहीं है। फिर युआन आरयू कहती है, किसने कहा कि मैं जियाओ के साथ रिलेशनशिप में हूँ? यहाँ से चले जाओ। वेंग जीसुई कहता है, जियाओ याओ ने खुद इसके बारे में मुझसे कहा था क्योंकि मैं उसका करीबी दोस्त हूँ। मैं तुम्हारी हरकत को बर्दाश्त नहीं कर सकता। तुम्हें जियाओ के साथ इस तरह व्यवहार नहीं करना चाहिए था। मैं यहाँ उनके ओर से बोलने के लिए आया हूँ। ये सब बातें सुनने के बाद वेंग जीसुई उसके तरफ खड़े हुए अंडे भी फेंकने लगते हैं और युआन आरयू बहुत गुस्सा होकर उसे डांटने लगते हैं।
फिर जिया याओ और युआन जोंग को दिखाए जाते हैं, जहां दोनों साथ डिनर कर रहे होते हैं। युआन जोंग जिया याओ को खाते समय काफी क्या कर रहे होते हैं। उतने में युआन आर यू कॉल करके कहती है, बड़े भाई जल्दी यहाँ आ जाओ, कोई यहाँ परेशानी पैदा कर रहा है, मुझ पर सड़े हुए अंडे भी फेंक रहे हैं। ये सब बात सुनने के बाद युआन जोंग और जिया याओ युआन आर्यू के पास आती है। युआन आर्यू और वो बॉय वेंग जीसुई को पकड़ने के लिए पीछा करते हैं और वो बॉय वेंग जीसुई को पीछा करते करते थक कर जमीन पर सो जाते हैं, लेकिन युआन आर्यू उसे पकड़ने के लिए कोशिश करती रहती है। फिर दा यू, जिया याओ और युआन जोंग तीनों वहां आ जाते हैं और युआन आर्यू अपने भाई को वेंग जीसुई के बारे में कहती है और दा यू वेंग जीसुई को प्रोटेक्ट करने के लिए उसके सामने आ जाते हैं। जिया याओ दोनों को पूछते हैं, तुम दोनों एक साथ यहाँ क्या करने आए हो? डायू कहता है, मैं तुम लोग को बता दूं, यह लड़की किसी का लायक नहीं है, वो तुम्हारे पीठ पीछे अन्य पुरुषों के साथ डेट पर गई थी। युआन आर्यू कहती है, मैं उसके पीठ पीछे किसी से नहीं मिल रही हूँ, आज पहली बार उसे मिला था इस स्थान पर। डायू कहता है, भले ही तुम लोग रिश्ते में नहीं हो, लेकिन तुम लोग काफी करीब हो। युआन जोंग ये सभी बातें सुनने के बाद दायू को मारने लगते हैं, लेकिन अचानक दायू के सामने वेंग जीसुई आ जाते हैं और दायू को गुस्सा आ जाते हैं और वो वेंग जीसुई को अपने पीठ पीछे उठाकर ले जाते हैं। वेंग जीसुई दायू को पूछते हैं, क्या तुमने अपनी कार यहाँ नहीं लेकर आए हो? दायू कहता है, मुझे कार से उतरने की जल्दी थी, इसलिए मैंने अपने कार सड़क के किनारे छोड़कर यहाँ चले आया। क्या तुम्हें अब हॉस्पिटल जाने की ज़रूरत नहीं है? वेंग जीसुई कहता है, मैं ठीक हूँ। दायू कहता है, तुम हमेशा खुद को तकलीफ क्यों देते हो? वेंग जीसुई कहता है, मैं उस समय ज़्यादा नहीं सोच रहा था। दायू पूछते हैं, क्या मुझे तुम्हारे रक्षा करने की आवश्यकता है? दूसरे दिन बहुत बारिश होती है। जिया याओ जब कार से ऑफिस जा रहे होते हैं तभी देखते हैं सड़क पर कोई स्कूल स्टूडेंट्स बारिश में भीग रहे होते हैं। तभी उन सभी स्टूडेंट्स को अपने कार में उठाकर ले जाते हैं।
वेंग जीसुई डिलीवरी कर रहे होते हैं। तभी वहाँ डायू आते हैं और वेंग जीसुई को कहता है, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? क्या डॉक्टर ने तुम्हें इधर उधर न भागने के लिए नहीं कहा था? वापस चलो मेरे साथ। वेंग जीसुई कहता है, मेरे पास अभी भी कोई पैकेज है जिन्हें मैंने अभी तक डिलीवरी नहीं किया है। डायू पूछते हैं, क्या तुम ये सब कल नहीं कर सकते? वेंग जीसुई कहता है, लोग अभी भी इंतज़ार कर रहे हैं। तभी डायू वेंग जीसुई को डिलीवरी करने के लिए अपने साथ ले जाते हैं ताकि उससे हॉस्पिटल ले जा सके। रास्ते में डायू वेंग जीसुई को कहता है, क्या मैंने तुम्हें पहले ही बहुत पैसा नहीं दिया था? तुम्हारे पास पैसों की कमी नहीं होनी चाहिए, लेकिन तुम अभी भी अधिक काम कर रहे हो। वेंग जीसुई कहता है, चाइना में बहुत सारे लोग करोड़पति हैं, लेकिन तब भी किसी ने अपना काम करना बंद नहीं कर दिया है, तो मुझे क्यों करना चाहिए? डायो कहता है, मुझे इस सब के बारे में मत बताओ, मैं केवल यह जानना चाहता था कि वो पैसे कहाँ गए। मैंने कभी नहीं देखा तुम्हें खर्च करते हुए। वेंग जीसुई कहता है, मैंने सेव करके रखा है। डायो पूछते हैं, तुम पैसे क्यों बचा रहे हो? वेंग जीसुई कहता है, एक लड़की को देखभाल करने के लिए। डायू हॉस्पिटल पर वेंग जीसुई का इंतजार में रहते हैं। उतने में युआन आरयू कॉल करके हॉस्पिटल के बाहर उसे बुलाती है। डायू बाहर आकर उसे पूछते हैं, तुम्हें कैसे पता कि मैं यहाँ हूँ? एक्चुअली युआन आरयू वेंग जीसुई और डायू को एक साथ डिलीवरी करते समय देखा था, इसीलिए युआन आरयू उससे मिलने के लिए आ गई और उसके बारे में युआन आरयू कहती है। डायू पूछते हैं, तुम क्या चाहते हो? युआन आरयू कहती है, उसने मेरे ऊपर सड़े हुए अंडे फेंकने के बाद तुम्हें लगता है कि अब सब कुछ ठीक है? डायू कहता है, तुम्हें ऐसा क्यों लगता है कि मैंने उसे फेंकने के लिए कहा? युआन आरयू कहती है, क्योंकि वो तुम्हारे दोस्त है। डायू कहता है, हाँ ये सब उसने किया, लेकिन क्या वो इस वजह से पहले से ही हॉस्पिटल में भर्ती नहीं है? तुमने कहा था कि तुम जाया के साथ रिश्ते में नहीं हो, क्या तुम्हारे पास कोई सबूत है? युआन आरयू कहती है, जाया ने पर्सनली मुझे कहा था, तुम्हें किस तरह के सबूत चाहिए? डायू कहता है, सिर्फ इसीलिए कि उन्होंने व्यक्तिगत रूप से स्वीकार किया, इसका मतलब यह नहीं है कि कोई गुप्त रहस्य नहीं है। तुम मेरे करीबी दोस्तों के सामने दूसरे पुरुषों को डेट कर रहे हो। मैं नहीं मानूंगा कि तुम दोनों रिलेशनशिप में नहीं हो।
क्या सच में तुम दोनों साथ नहीं हो? यदि ऐसा कुछ भी नहीं है तुम दोनों के बीच, तो जियाओ याओ तुम्हारे भाई की ट्रेनिंग में क्यों शामिल होगा? चाइनीज न्यू ईयर के दौरान जियाओ याओ तुम्हारे भाई की हर संभव मदद क्यों करेगा? जियाओ याओ इतने ठंड के मौसम में हाबित क्यों गई? और तुम यह कहने की हिम्मत करते हो कि तुम लोग साथ नहीं हो? युआन आर्यु कहती है, मैं भी जानना चाहता हूँ कि उसने वो सब काम क्यों किया। एक्चुअली जियाओ याओ ये सब काम सिर्फ युआन जोंग के लिए किया था, क्योंकि जियाओ याओ युआन जोंग से प्यार करते हैं और ये बात युआन जोंग नहीं जानते हैं और साथ ही किसी को भी नहीं पता कि जियाओ याओ युआन जोंग से प्यार करते हैं। दा यू गुस्से होकर वहां से चले जाते हैं। वेंग जीसुई हॉस्पिटल से बाहर आकर डायू को कॉल लगाते हैं, लेकिन डायू कॉल का जवाब नहीं देते हैं। रात हो जाते हैं, लेकिन डायू कोई कॉल का जवाब नहीं देते हैं। युआन जोंग और जियाओ याओ साथ खाना बना रहे होते हैं। फिर जियाओ याओ अपने मॉम के साथ बात करते हैं कि मॉम पूछती है, क्या वो लड़का लड़कियों में खास पॉपुलर है? जियाओ कहता है, उसके जैसा कड़वा कठोर आदमी कौन चाहेगा? मॉम कहती है, जब मैं यंग था तब मैं सच में उसके जैसे आदमी से शादी करना चाहता था, लेकिन अंत में मैंने तुम्हारे पिताजी से शादी कर ली। कभी-कभी सपने और हकीकत का अस्तित्व नहीं होता है। जब मैंने उसे देखा तो मैंने चाहा कि मैं ट्वेंटी साल सोता हूँ। जया कहता है, आप अभी भी उन दिनों की विचारधारा रखते हो। मॉम पूछती है, तो फिर तुम अभी तक सिंगल क्यों हो? जया कहता है, मैं उन पुरुषों की तरह नहीं हूँ जो सुंदर है। युआनजोंग और मैं एक ही शैली में हूँ। दा यू नशे में वेंग जीसुई का कॉल का जवाब देते हैं कि तुम मुझे क्यों कॉल करते रहते हो? मैं तुम्हें बता दूं, तुम मुझे कुछ भी मत समझाओ, यह काम नहीं करेगा। वेंग जीसुई पूछते हैं, तुम कहाँ पर हो? मुझे तुम्हें लेने जाने दो। डायो कहता है, क्या इसका तुमसे कोई लेना देना है? भले ही मैं आज इस पाप में मर जाऊं, मुझे तुम्हारी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। ऐसे कहकर कॉल काट देते हैं और वेंग जीसुई उसे पब से लाने के लिए वहां से चले जाते हैं और यहीं पर एपिसोड 27 खत्म हो जाते हैं। गाइस, आप लोगों को मेरी वीडियो कैसा लगा? और मैं आप लोगों के साथ एपिसोड 28 जल्दी शेयर करूंगी। और आप लोग मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you for watching my video. Bye.